देखिए, हिंदी में एक शब्द है परख। तो इस वीडियो में परख को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से Sentences में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है परख का हिंदी में। सबसे पहले समझ देखिए, परख का मतलब होता है परखने की क्रिया, अर्थ या भाव। मतलब होता है कोई वस्तु भली है या बुरी है वो जान लेने की शक्ति को हम परख बोलते हैं। मतलब शिनाख्त, पहचान, अभिज्ञान, जानकारी, परिज्ञान, अभिनिर्धारण, अनुभव, तजुर्बा, मतलब परख। इंग्लिश में परख को बोलते हैं test, knowledge, identity, identification, recognition, judgement, power of judgement and etc। मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं परख के। एग्जाम्पल से Sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि हीरे की परख जौहरी के पास है। मतलब इंग्लिश में the jeweller has the ability to test the diamond. तो टेस्ट का मतलब परख या परख करना। दूसरा एग्जाम्पल है कि तुम चीज़ों की इतनी अच्छी परख कब से करने लगे। मतलब इंग्लिश में when did you start judging things so well. तो जज का मतलब परख करना, जांचना। ठीक है, तो मैंने अपने परख शब्द को हिंदी इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.